हलो मेरा नाम डॉक्टर धीपक क्याइकर है और मैं एक सेक्याट्रिस्ट, हिप्नो थेरेपिस, सेक्सालोजिस्ट, एनलपी ट्रेनर, डिय एडिक्षिन स्पेस्चेलिस्ट हूँ और एक कोच हूँ मैं आज आपको बताने वाला हूँ, स्टेटरिंग, स्टैमरिंग या हकलाने का घरे लूप चार उसके बारे में मैंने पहले इसके बहले दो वीडियो डाले हुए है इसमें मैंने अब बता हुआ है कि हकलाने का इलाज सम्मून के माद्यम से मतलब हिपनोसिस के माद्यम से या NLP टेक्निक के माद्यम से होता है कवी सारा लोग मुझे पूछते कि हमको घर में बेटे बेटे बताओ क्या इलाज करना है हम नहीं आ सकते आपके तरफ तो उसके लिए मैं कुछ घरे लोट चयर बताता हूं कि घर में बेटे बेटे कैसी आपके उप्चार हो सकता है क्या करना है कि असके हर दम जिसको यह problem है जिसको यह समस्य है उसने हर दम घर में बैटे बैटे relax अवस्ता में बैटने का है एक दम शितिल अवस्ता में बैटने का है और ऐसी कलपना करने का है कि मैं लोगों के साथ में बात्चित कर रहा हूं और बार बार इतना clear visualization कि actually अपन लोगों के साथ में बात्चित कर रहे है लोग क्या बोल रहे हैं उनकी आवाज सुनने का है मैं खुद क्या बोल रहा हूँ तो मेरी आवाज सुनने की है अपनी आवाज सुनने की है और actually यासा हो पूरा picture यासा है एक movie अपने सामने खड़ा करने का है तो ये बार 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 ये practice करने की दूसरी practice ही हो सकती कि आयने के सामने खड़ा रहना और आयने के सामने खड़ा रहे कि आयने में जो आदमी दिखता है उसको बिना हकलाते हुए बात्चित करना कि दिसरा उपचार या तिसरा उपाय हुए सकता है कि घर के लोगों को सामने बिठाना, गर के लोग भाई, बैन, बच्चे, माँबाप, जो भी कोई होंगे, इसामने बिठाना, समझे कोई भी आप अकबार पढ़ते हो, अकबार एक पुरा पेच पढ़ लेना, और अकबार पढ़ने के बाद में उनके सामने जाके बिना देखे वे उनको समझा के बताना फिर नेक्स्ट बच्चे काफी आते हैं कि जो बोलते हम क्लास में बोल नहीं सकते या जो टीचर बोलते हैं उसका हम जबाब नहीं दे सकते तो मैं बोलता हूँ पहले टीजर को जाके बोल दो क्यों पहले मुझे यह हक लने का प्रॉब्लम है और आप जान बुछ कर मुझे क्लास में सवाल पुछो लोग हसेंगे, बच्चे हसेंगे हसने दो आज बापको हसेंगे, कल आप जब अच्चा बोलना चालू करेंगे ना तो वो रोएंगे तो गलास में भी यह प्रैक्टिस करना है लोगों के साथ में जान, बुछ कर बात करना और प्रैक्टिस करना और जब लोगों के साथ में बातचित कर रहा है हकला रहाеся तब वो practice करना है कि अपकल एकडवतिती रवस्था में एकडव मुद संब रवस्ता में और खड़े रहे के बात्चीत करना है qo जब बात्चीत करेंगे एक्शुली रigs यह पूरा एरिया है क्यों रिलाक्स करने का है और बात्चीत करना तिन है कि घर में बैटे-बैडे एक टेबल संझ गे ओपर आपदने पया प्हें कोई लिल्या और ऑसद टक टक टक59 केसा मारती जाना है आवाज करते जाना है तक तक और जैसा यह कॉनसा साथ एक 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 शब्ध शानत इसे आराम से बोलने की प्याक्टिस करने कि सबसे बेस्ट जो है वो घर में बैटे बैटे विजुलाइजेशन करना कि जैसे भी में लोगों के साथ में बात्चीत कर रहा हूं बिना हक लाते हुए और एकदम रिलाक्स अवस्ता में बात्चीत कर रहा हूं जो मैंने पहले बाता है वह आप करेंगे तो डेफिनेटली हिपनोसिस का वरक्षाप है तो जरूर अटेंड कीजिएगा और अपने आपको एक अच्छा वक्ता व्याप तैयार कर सकते हो आप जैसे काफी लोग होंगे कि जो ये वीडियो देखने के लिए उस्सुक होंगे काफी लोगों को ये प्राब्लम है तो आपके संपर्ग में जितने भी लोग होंगे उनको ये वीडियो शेर कीजिएगा आपको अच्छा लगे तो जरूर सब्सक्राइब करो लाइक करो शेर करो ताकि मेरा ऐसा मानना है कि ये पूरे दुनिया में लोगों को ये प्राब्लम से मुक्ति मिले लोग अच्छे हो जाए कम से को हमारे दे कर दो